हाय फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। आज हम आप लोगों को baby diaper बनाना बताएंगे, जो कि बच्चों के लिए बहुत ज़रूरी होता है। अगर ये ना हो तो आपको मार्केट से डायपर ख़रीद के यूज़ करना पड़ता है, जो कि आप लोगों के लिए काफ़ी महंगे पड़ते हैं। और अगर आप घर पे इसे बना के यूज़ करेंगी तो आपके बहुत सारे पैसों की बचत होगी और यूज़फुल भी रहेगा। तो चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं। इसको बनाने के लिए ये हमने कपड़ा लिया है। हमने दो पीस में कपड़ा लिया है इस तरह से टू पीस में, और इसकी लंबाई चौड़ाई हमने दोनों की सेम रखी है। एक वाइट कलर है, एक प्रिंटेड कपड़ा है। हम वाइट वाला कपड़ा नीचे यूज़ करेंगे और प्रिंटेड कपड़ा ऊपर लगाएंगे। तो इसकी लंबाई हमने सत्रह इंच रखी है और चौड़ाई हमने बारह इंच रखी है। अगर आपके बच्चे थोड़ा हेल्दी हो तो चौड़ाई लंबाई दोनों आप बढ़ा सकती हैं। वैसे नॉर्मल बच्चों के लिए छः से सात महीने के बच्चों के लिए ये लंबाई चौड़ाई बिल्कुल सही है। तो ये वाइट वाला कपड़ा हम अंदर की साइड लगाएंगे और दोनों कपड़ों के बीच में हम ये फोम लगाएंगे, यानी कि इसे स्पंज भी बोलते हैं, ये हम बीच में लगाएंगे। तो इसकी भी कटिंग कर लेंगे। तो ये मेरे पास चौड़ाई में नहीं था, तो इसलिए हमने सोचा कि इस तरह से दो पार्ट में लगा लेंगे उसको ज्वाइंट करके। तो पहले इस डायपर की हम कटिंग करेंगे। इसकी कटिंग करने के लिए हमने इसकी लंबाई चौड़ाई पहले ही आपको बता दी है। अब इसकी कटिंग करने के लिए पहले हम इस कपड़े को फोर फोल्ड में करेंगे, जिस तरह से हमने वीडियो में दिखाया है। अब यहाँ से साइड से हम तीन इंच पे निशान लगा देंगे। अब यहाँ से हम ढाई इंच पे निशान लगाएंगे, यानी कि साइड से हमने तीन इंच पे निशान लगाया है और नीचे हमने ढाई इंच पे निशान लगाया है। अब इन दोनों को एक दूसरे से इस तरह से राउंड शेप देते हुए मिला देंगे और इस पर हम इसकी कटिंग कर देंगे। तो इस तरह से हमने इसकी कटिंग कर दी है। अब ऊपर की साइड हमें बेल्ट लगाना है, तो उसके लिए हमने ये कपड़ा लिया है। इसी कपड़े से हम बेल्ट बनाएंगे। अगर बेल्ट बनाने के लिए आपकी लास्टिक जितनी चौड़ी हो उसी हिसाब से इस कपड़े को कट करेंगे। हमारे लास्टिक की चौड़ाई लगभग एक इंच है, उसी हिसाब से हम इस बेल्ट को लगाएंगे। तो इस बेल्ट को बनाने के लिए ये हमने कपड़ा लिया है। ये हमारे कपड़े की लंबाई थोड़ा सा कम है, तो इसमें हम कपड़े को अलग से ज्वाइंट कर देंगे। तो हम अंदाज से ऐसे ही हमने कटिंग कर ली है। लगभग इसकी चौड़ाई तीन साढ़े तीन इंच के लगभग है, लेकिन इसमें से एक्स्ट्रा कपड़ा हमें बाद में कट करना होगा क्योंकि हमारी लास्टिक की चौड़ाई थोड़ा कम है। तो हमने इस तरह से रख कर देख लेना है। ये हमारा कपड़ा थोड़ा कम है तो इसमें हम जॉइंट लगाएंगे। अब लास्टिक को भी यहाँ से यहाँ तक नाप लेंगे। जितनी भी लास्टिक की लंबाई आएगी उतनी हम कट कर लेंगे। तो इस कपड़े को पहले हम खोल के रख लेंगे इस तरह से और हम फोम की कटिंग कर लेंगे। तो फोम को हम इस तरह से इस पर रखेंगे, बीच में अंदर यहाँ हम रख करके इसकी सिलाई लगाएंगे। तो उसी हिसाब से हम इसकी कटिंग कर लेंगे। देखिए हमने इसकी कटिंग कर ली है। इस तरह से ये दो पार्ट में है। बीच में हम इसको ज्वाइंट करेंगे सिलाई लगा करके और फिर इस तरह से एक वाइट वाला कपड़ा ऊपर रखेंगे। अब इसके चारों तरफ हम एक एक सिलाई लगा करके इसे एक जगह फिक्स कर लेंगे। तो देखिए हमने इसकी सिलाई लगा ली है।
ये दोनों तरफ से उसी तरह से दिखेगा और जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा होगा उसे हम कट कर देंगे। चारों तरफ से हमने सिलाई लगा के कंप्लीट कर ली है। अब हम उरेब पट्टी लेंगे इस तरह से, जिस तरह से हमने बना लिया है इसे, और इसे हम पतली पाइपिंग की तरह दोनों तरफ हम सिलाई करके इसे कंप्लीट कर देंगे। तो इस पाइपिंग को हम उल्टी साइड से लगाना शुरू करेंगे, इस साइड से, और फिर दूसरी साइड हम इस तरह से कपड़े को फोल्ड करके इसी पाइपिंग की तरह हम स्टिच कर लेंगे। तो देखिए हमने इस पाइपिंग को स्टिच कर लिया है और ये हमने चार पट्टियाँ कट की हैं। इसे चारों साइड में इस तरह से लगा करके एक एक सिलाई से हम ज्वाइंट करेंगे और फिर इसे पलट करके इस तरह से हम पट्टियाँ सिलाई कर देंगे। तो देखिए हमने इस पट्टी को इस तरह से सिलाई करके इसे कंप्लीट कर लिया है। अब हमें इसमें बेल्ट लगाना है। तो बेल्ट लगाने के लिए ये वाला हम कपड़ा लेंगे और ये हम लास्टिक लेंगे। इस लास्टिक को हम कपड़े के अंदर इस तरह से रखेंगे और लास्टिक को खींचते हुए इसे बेल्ट की तरह हम सिलाई करके कंप्लीट कर लेंगे। उसके बाद हम इसे डायपर में ज्वाइंट करेंगे। तो लास्टिक का नाप हम इस तरह से खींच करके लेंगे। जितनी बड़ी लास्टिक आएगी उतनी बड़ी हम यहाँ से कट कर देंगे। तो हमें दो लास्टिक इतनी बड़ी कट करनी है क्योंकि हमें आगे और पीछे दोनों साइड हमें लगाना है। तो देखिए हमने दो लास्टिक कट कट कर ली है छोटी-छोटी। अब हम इस बेल्ट के बीच में इस लास्टिक को ज्वाइंट करेंगे। उसके बाद हम आपको दिखाएंगे कि फिर डायपर में हमें कैसे ज्वाइंट करना है। तो देखिए हमने इस बेल्ट को बना लिया है। ये बेल्ट इस तरह से बन के तैयार होगा। अब इस बेल्ट को हम इस तरह से डायपर में ज्वाइंट करेंगे और ज्वाइंट करने के बाद जो भी बेल्ट का एक्स्ट्रा कपड़ा होगा उसे हम कट कर देंगे। तो इसे सीधी साइड से रख करके हम जो ज्वाइंट करेंगे। देखिए हमने बेल्ट को इस तरह से ज्वाइंट कर लिया है। पूरी तरह से हमारा डायपर बन के तैयार है। अभी हमें इसमें चिप्स लगाना होगा। तो इस तरह से हमने डायपर बना के तैयार कर लिया है। अब हम इसमें चिप्स लगाएंगे। आप लोग के यहाँ इसे क्या बोलते हैं वो मुझे नहीं पता, हम तो इसे चिप्स ही बोलते हैं। तो यही हम दोनों साइड लगाएंगे इस तरह से। आप चाहें तो ये और भी बड़ा लगा सकती हैं, मेरे पास इतना ही बड़ा था तो मैंने इतना ही बड़ा इसमें लगा दिया है। तो देखिए हमने चिप्स को लगा दिया है और ये हमने छोटा-छोटा पतला सा बेल्ट बना के लगा दिया है ताकि अगर चिप्स चिपकाने के बाद अगर आपका डायपर खुलने की डर हो तो आप बंधन से इसे ढीला और टाइट जितना भी चाहें आप इसे खींच करके बांध सकती हैं इस तरह से, तो आपका डायपर निकलेगा नहीं।
तो इस तरह से हमारा baby diaper बन करके कंप्लीट हो गया है। देखिए किस तरह से हमने इसे आसानी से बना लिया है और ये काफ़ी यूज़फुल भी है बच्चों के लिए। जब आपको निकालना हो तो इस तरह से आप खोल करके चिप्स को हटा करके इस तरह से निकाल सकती हैं। तो इसको लगाने का तरीका बता देती हूँ। लगाने का तरीका ये है कि आपको कोई भी इस तरह का सॉफ्ट कॉटन का कपड़ा लेना होगा और बिल्कुल मुलायम सा कपड़ा जिससे बच्चों को कोई भी नुकसान ना पहुँचे। तो इसे इतना बड़ा लेना होगा, जिस तरह जितना बड़ा मैंने वीडियो में दिखाया है इतना बड़ा आपको लेना होगा। और इस साइज़ का आप तीन चार पीस बना करके रख सकती हैं और इस तरह से एक गद्दी की तरह बना लें।
और फिर इसे इस तरह से बनाने के बाद डायपर में आप रख करके यहाँ इस तरह से बच्चों को लिटा करके इसे चिप्स से चिपका करके बेल्ट से बाँध दें। एक घंटा तक आपका कपड़ा ये आराम से चलेगा। एक घंटा बाद फिर से आप इस कपड़े को चेंज कर सकती हैं। तो इस तरह से बच्चों की काफ़ी हेल्प भी हो जाएगी और आपके पैसों की भी बचत हो जाएगी। ये डायपर बनाना बहुत आसान है तो हमने इसमें इस तरह से बंधन लगा दिया है ताकि बंधन लगाने से आपके बच्चों का डायपर अगर खुल भी गया तो बंधन के सहारे बंधा रहेगा, खुलेगा नहीं। तो इस तरह से आप घर पर baby diaper बना करके बच्चों के लिए यूज़ कर सकती हैं और आपके पैसों की भी बचत हो जाएगी। तो उम्मीद है कि आज की हमारी baby diaper की वीडियो आप लोगों को बहुत पसंद आई होगी और काफ़ी यूज़फुल भी रही होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अगले वीडियो में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।